एक फिल्म के लिए इतने करोड रुपए लेती है जानवी कपूर जानी कितनी है कुल संपत्ती बॉलिवुड के स्टार एक्रस और लेट आक्रस श्री देवी की बेटी एक्रस जानवी कपूर हाली अपने 25th बोधे सेलिबरेट कर चुकी है वो सोशल मीडिया पर अपने बोल अंदास में कई फोटो शेयर करती रहती है और उनकी तस्वीरें सोशल मीडिया पर जम कर बावाल मचाती है लेकिन हम उनकी कपडों को लेकर खास बात नहीं करने वाले हैं बलकि उनकी कमाई को लेकर चर्चा करने वाले हैं साल 2018 में आई फिल्म धड़क से जानवी कपूर ने बॉलिवूट में कदम रखा था लेट अक्टरेश श्री देवी और फिल्म प्रेटियूसर बोनी कपूर की बेटी होनी के बावजूद जानवी ने फिल्म इंडस्ट्री में अपनी अलग पहचान बताई है जानवी कपूर बॉलिवूट की हाइस पीड अक्टरस के लिस्ट में शामिल है जानवी अपनी पहली ये फिल्म धड़क से ही हिट हो गई थी इसके बाद अक्टरस ने इपके बादे कई शांदार फिल्में बॉलिवूट को दे हैं इन फिल्मों से उनकी संपत्ती में भी काफी इजाफा देखने को मिला मीडिय रिपोर्ट्स की माने तो जानवी हार फिल्म के 5 करोड रुपए चार्ज करती है खबरों के मताब एक अक्टरस कुन की पहली फिल्म धड़क के लिए महस 45 लाक रुपए मिले थे अगर बात करें जानवी कपूर की नेट वोर्थ के बारे में तो साल 2022 में जानवी की कुल संपत्ती लगबख 60 करोड रुपए से भी जादा है आपको बताते कि जानवी कपूर जल्दी ही आनंद ऐल राय की फिल्म गुड लग जरी में भी नजर आएंगी ये फिल्म साल 2018 के कमिल फिल्म कोला मावू कोकला की हिंदी रिमेक मानी जारही है इसके लवा जानवी तक मिली और दोस्ताना तू में भी नजर आएंगी शायद कपूर की बेहन सना कपूर ने रखा फामिली डिनर बॉलीवर आक्टर शाहिद कपूर की बेहन सना कपूर की हाली में शादी हुई है सीमा पवा और मनोश पवा के बेटे मयंग के साथ इन्होंने दो बार्च को फेरे लिए थे शादी के कुछे दिन बाद पवास ने कपूर के लिए एक डिनर पाटी भी और्गनाइस की जिसमें शाद कपूर, मीरा राजपूर, पंकच कपूर और सुप्रिया पाथ हक शामिल हुए इस दोरान की फोटोस सोचल मीडिया पर सीमा पवा ने शेयर की है इन फोटोस में सना की साससुर के संग बॉंडिंग काफी अच्छी नज़र आ रही है सीमा पवा ने जो फोटोस शेयर की हैं उसमें सना और मैंक, शाहिद और मीरा साथ में रज़र आ रहे है सना कपूर के साथ शाहिद के एक अलगी पॉंडिंग रही है बले ही सना सुप्रिया और पंकच की बेटी हैं लेकिन शाहिद के साथ उनका बच्पन बीता है वहीं मीरा कपूर ये बात करें तो उन्होंने हलके पिंक कलर के शिफॉन फ्लोरल साड़ी पहनी हुई है अपने लुक को मीरा ने काफी सिंपल रखा हुआ था वहीं सना ने वाइट ड्रस पहनी थी और मैंक ने ब्लाक कोट सूट पहना हुआ था वहीं शाहिद का लुक भी काफी गुरून दिखाई दिया सिंपल प्लीन वाइट शिट के साथ आक्टर ने ब्लाक पैंट्स कैरी किये हुए थे वहीं एक फोटो में सना और मैंक अपने ममी बापा के साथ पोस देते हुए भी नजर आये सीमा पहवा ने फोटो शेयर करके कैप्शन में फैंस को बताया है कि वो सब ही हमेशा के लिए दोस्त है वैसे आपको बता देगी सना कपूर और मैंक ने महाबलेशवर में सिंपल वडिंग की थी इस डेस्टिनेशन वडिंग में भावाज और कपूर स्वामली साथ में नजर आये थे सोचल मीडिया पर शाहिद की बेहन सना की वडिंग फोटोस काफी वाइरल हुई थी खबरों के मताबिक सना और मैंक की कुछ महीनों पहले ही सगाई हुई थी और सना ने फिल्म शांदार से बॉलिवट में डेब्यो भी किया था इस मूवी में शाहिद कपूर लीड रोल में थे वैसे आपको बता दे कि शाहिद कपूर के अपने सौतेले भाई बेहनों के साथ काफी अच्छे रिष्टे है सासुमा की गोद में बैठी हुई निजराईं काट्रीना कैप विकी कोशल ने शेयर की सबसे प्यारी तस्वीर थोड़े दिन पहले ही विकी कोशल और काट्रीना कैफ ने शादी की थी और उसके बाद से लगातार विकी और काट्रीना को तारीफ ही मिल रहे है लेकिन इस वक्त एक तस्वीर सामने आई है जो कि फैंस को काफी पसंद आ रही है और लोग इस पर काफी रियाक्शन भी दे रहे हैं दरसल विकी कोशल ने विमन्स टे के मौके पर इंस्टरग्राम पर अपनी मा के साथ काट्रीना कैफ की एक शांदर तस्वीर शेयर की है विकी ने फोटो को कैप्शन के साथ शेयर किया और लिखा मेरी दाकत मेरी दुनिया इस फोटो में काट्रीना को नेक लाइन पर कढ़ाई के साथ लाल सूट पहने हुए देखा जा सकता है जहां विकी की मा का सवाल है वो आगे की ओर सोनी की डिटेलिंग के साथ नेवी ब्लू सूट और दपटे में भी देखी जा सकती है